Hello Friends, आज हम Bad Guy ये 2001 की Korean Movie एक्स्प्रेंग करने वाल है इस Movie में गैंग्स्टर एक लटकी को देखता है पर इन दोनों में लड़ाई हो जाती है इसके बाद गैंग्स्टर इसे हमेशा के लिए फसा लेता है ये एक अजीवी तरह की लव स्टोरी है तो चलिए इसे एक्स्प्रेंग करना स्टार्ट करते है Movie स्टार्ट होती है और हमें हमारा main character हान रस्टे से जाता हुआ दिखता है वो city में आता है जरा hangout करता है हान गैंग्स्टर है और ये prostitution की एक ring चलाता है हान जब रस्टे से जा रहा होता है तो उसे सुन दिखती है सुन हमारी और एक main character है सुन को देखती है उससे बहुत ही attracted हो जाता है सुन बेंच पेटी हुए होती है तो उसके पास जाकर बेट जाता है सुन का boyfriend पाच मिनिट में वहाँ आने वाला होता है हान इसको ही घूर रहा होता है तो सुन जारा डर जाती है थोड़ी देर में सुन का boyfriend आता है ये वहाँ से जा रहे होती है पर हान उटता है उसके पास जाता है और उसे जबरदस्तिक हीस करता है अब सुन तमाचा खड़ा कर देती है उसका boyfriend भी उसे sorry कहने के लिए कहता है हान कुछ भी बोल नहीं रहा होता और सिर्फ देख रहा होता है यहाँ कुछ पुलिस आते हैं और इसे apologize करने के लिए कहते हैं हान अभी भी सुन नहीं रहा होता तो पुलिस और हान इन दोर में fight हो जाती है हान अपने घर पर आता है वहाँ उसके दो friends हमें दिखाई देते हैं इसे बहुती गुसा आया होता है तो खिड़की वो तोड़ देता है next दिन जहाँ पर उसे सुन मिले थी उसे जगा पर जाकर बेट जाता है उसे सुन फिर से दिखती है तो उसका पीछा करने लग जाता है उसका क्या routine है यह वो जान लेता है सुन जब library में होती है तो हान अपने friend के साथ वहाता है हान का friend एक wallet लेता है और सुन के पास जाकर रख देता है यह wallet रख कर वहाँ से चला जाता है और सुन थोड़ी देर बाद इसे देखती है इसे ज़रा लालच आ जाता है और यह wallet वो उठा लेती है बात्रूम में जाती है और सब पैसे count करने लग जाती है इसके बाद एक आदमी इस wallet को ढूणता है और यह सुन को spot कर लेता है सुन की पीछे-पीछे भागने लग जाता है सुन भी बहुत दूर तक भागती है पर एक जगा वो रुख जाती है अब यह आदमी wallet check करता है कहता है तो यहाँ तो बहुत सारे पैसे थे इसमें एक check भी था जो 10,000 डॉलर्स का था अब मेरे सारे पैसे कोन देगा वो सुन को धमकाने लग जाता है सुन को कहता है कि अब तुम क्या करोगी सुन भागने की कोशिश करती है पर वो कही भी जा नहीं सकती यह आदमी कहता है कि तुम कुछ भी करो कहा से भी पैसे लाओ यह तुम्हें लेना पड़े तु लोन ले सकती हो सुन कहती है कि मुझे कोन लोन देगा यह आदमी कहता है कि मैं कुछ लोगों को जानता हो जो तुम्हें लोन दे सकते है यह आदमी फिर गैंक के पास उसे लेकर आता है यहाँ पर एक contract रों sign करती है जिसमें लिखा होता है कि अगर वो पैसे pay नहीं कर पाई तो उसकी body पर पुरा gang का हक होगा यह जो सब plan था यह हन का ही था यह आदमी भी हन नहीं plan किया था अब सुन बड़े trouble में first जाती है हन उसका यह जो business है यह रस्ते पर चलाता है यहाँ पर जब पुलिस आता है तो उसका friend मियोंग आगे जाता है और पुलिस को रिश्वत विगरा देख रहता है अब नेकसिन में हम देखते है कि सुन गैंक के आदमी के पास है सुन पैसे नहीं दे पा रहे तो भी पूछता है कि तुम आप ग्या करोगी यहाँ से भगने के कोशिश करती है पर यह उसे पकड़ लेता है यह उससे जबरदस्ती intimate होने के कोशिश करता है पर यहाँ han के friends आ जाते है यह उसे बहुत मारते है इसके बाद han के friends सुन को उनकी area में लेकर आते है यहाँ पर इस business की जो man होती है इसे उसे उसे शोब देते है यह leader सुन से उसका नाम बुच्छती है पर सुन अपना नाम बता नहीं रहे होती है तो उसे बहुत मारती है इसके बाद सुन सब कुछ बात करने लग जाती है इसके बाद सुन के लिए वो शॉपिंग करते है और उसे भी शॉप में डिस्प्ले के लिए रख देते है रस्ते से एक आदमी जाता है और सुन को चूज करता है यह दोनों फिर रूम में आ जाते है सुन यह करना नहीं चाहती तो स्ट्रगल करने लग जाती है जिस रूम में होते है इस रूम में एक बढ़ा सा मेरर होता है मेरर के दुसरे साइड में हान सब कुछ देख रहा होता है रूम के अंदर के लोगों को हान वहा है यह पता नहीं चलता यह आदमी सुन को जबरदस्ती कर रहा है तो हान अपने फ्रेंड को बेचता है बॉइफ्रेंड ने गाड़ी में उसके साथ होता है ये पूछता है कि आचानक तुमने मुझे क्यों बुलाया है सुन इसे हग करती है पर ये सब हान भी देख रहा होता है हान को जेलस मैसुस होता है तो सुन के बॉइफ्रेंड के पास जाता है और उसे बहुत मारता है अब सब्स्ती होता है ने इस दिन हान के पास जाता है तुससे एख डुरायंग के साथ बेठा हुध होता है इसमें से एक फ्रेंड का नाम होता है कि बहुती घूटीफुल है वह हमेसा से कॉल्च करना चाता था सुन उसे बहुत ही पसंड है ये के पास हांग का फ्रेंड मियोंग आ जाता है मियोंग अब सुन के साथ इंटिमेट हो जाता है और कहिता है कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मुझे लगता है कि मैं ही तुमारे इस सिचुएशन के लिए रिस्पॉंसिबल हूँ जो भी सब हुआ था यानि कि हान ने सुन को फसाया यह सब कोछ वो सुन को बता देता है अब सुन बहुत ही जिर जाती है और हान के पास आती है इसे बहुत मारती है और वहां से चली जाती है हान अपने फ्रेंड पर बहुत ही जिर जाता है वो एक बड़ी से बैट लेता है उसे मारने कोशिश करता है पर मारता नहीं मियोंग अपने फ्रेंड से कहता है कि मैं उसे लाइक करता हूँ, इसलिए मैंने उसे सब कुछ बता दिया। अब सुन बहुत ही दुखी हो जाती है, वो बहुत रोती है। उसकी बौस जब उसके बास जाती है तो सुन कहती है कि इस जगा पर में क्यों हूँ, तुम मेरे साथ यह सब क्यों कर रही हो। इस दिन सुन जब रेडी होती है तो उसे बहुत ही depressed मैसुस होता है इस शीशी की तरफ देखने लग जाती है हान भी उसे ही देख रहा होता है हान उसे समझने की कोशिश करता है हान को उसके लिए काम करने वाली एक लड़की बुला थी है और कहती है कि यहां कुछ ना कुछ तो गड़ बड़े उसे लग रहा होता है कियुसे कोई धेख रहा है इस लड़की की रूम में हो जाता है वर सब कुछ चेक करता है तो उसे वहाँ एक कैमेरा मिलता है यह कैमेरा हैं की दूसरे यून ने लगाया हुह होता है इन सब लड़कियों के जो बहुत है ये यून को बहुत मारती है यून जब वहाँ से चला जाता है तो मियूंग हां को समझाता है वो कहता है कि इसके फाइदर को cancer है इनकी इलाज के लिए बहुत सारे बैसे लगने वाले थे इसी वज़े से इसने किया होगा Han भी Yun के पास जाता है और उसे माफ कर देता है Yun अब नहीं नहीं यहाँ आई है तो सब customer Yun के पास जाते है दूसरी लड़किया जो यहाँ काम करती है इसे जगड़ा करती है इसे slap भी हो कर देती है म्यूंग अब अपने फ्रेंड से बात कर रहाता है वो कहता है कि क्या मुझे Han को जाकर बता देना चाहिए कि मैं Yun से बहुत प्यार करता हो म्यूंग अब Han के पास जाकर कहे भी देता है वो कहता है कि सब कुछ सही रहा तो मैं उसे शादी भी करने वाल हो तुम्हें उसके साथ जो भी किया इसके लिए मैं तुम्हें माफ कर दूँगा म्यूंग अब सुन के पास जाता है और अपनी सब फिलिंग्स उसे बता देता है सुन इस वर बिलिव नहीं करती सुन फिर कहती है कि अगर सच्चूस में तुम मुझे प्यार करती हो तुम मुझे यहाँ से बाहर निकलने में मदद करो म्यूंग फिर सुन को बाहर निकलने में हेल्प करता है और सुन वहाँ से चली जाती है सुन अपने घर के पास ही होती है तब ही हान उसे फिर से उठा लेता है मैं उनको जब पता चलता है कि हान सुन को लेने के लिए गया है तो वो कहता है कि यह भी सही ही होगा मैं उसे बहुत ही मिस कर रहा हूँ हान सुन को बीच पर लेकर आता है बीच पर हम देखते है कि रेट ट्रेस में एक लड़की है यह लेटी समुंदर में जा रही है और हान इसे ही देख रहाता है जिस स्पॉट पर वो बेठे हुए होते है तो फाड़ी होई फोटोग्राप सुन को वहां मिलती है यह उठा लेती है और रख लेती है सुन हान को कहती है कि प्लीज मैं जाने तो पर हान उसे फिर से वापस लेकर आता है इस राद हान सुन के पास आता है यहां कर वो रोने लग जाता है रो रो कर ही सो जाता है हान के गैंग का जो ओरिजिनल बॉस था यह जेल में गया था और वो छूट कर वापस आ चुका है ये जब area में आता है तो सुन के पास जाना जाता है हान को है सही नहीं लगता तो अपने friend को भेज़ कर अपने boss को भार निकाल देता है boss का एक right hand आदमी होता है जो हान को बहुत injure कर देता है इसके बाद वो और हान इन दोनों में one to one fight होती है इस fight में हाने paper को ही चाकू की तरह shape देता है और इस आदमे को मार डलता है अब boss कहता है कि तुम थोड़ी भी नहीं बदलियो उसे job देकर वहाँ से चला जाता है boss ने pretend तो किया है कि हान को उसने maaf कर दिया है पर actual में उसने उसे maaf नहीं किया होता एक आदमी को भेजता है जो एक बहुत बड़ा शीशा लेकर जा रहा होता है हान के बास जाकर उसके पेट में ही डाल देता है हान बहुत ही injured होता है पर उसे proper medical attention मिल जाता है अब next scene में हम देखते है कि यून और मियूंग ये दोनों friend हैंग आउट कर रहे होते है वह अबर पुलिस हपता लेने के लिए आता है यून हर एक पुलिस को hate करता है ये पूरी hate पुलिस को पता चलती है ये पुलिस कहता है कि ऐसे मुझे क्यों देख रहे हो मियून पुलिस को रोकता है और कहता है कि उसकी आखे ही वैसी है तुम इसे ignore कर दो यून पुलिस पर बहुत ही चिड़ गया आता है तो रात में जाकर उस पुलिस को मार कराता है हान को जब ये बात पता चलती है तो उसे बहुत गुस्ता आता है यून अगर जेल में गया तो उसकी बुरी life बरबाद हो सकती है यून के फादर भी बिमार रहते है उस पर हान को तरस आता है और यून की जगा पर अब हान जेल में जाने वाला है हान अल्रेटी जेल में जा चुका है तो इस बार उसे फासी होगी हान को डेत्रो में डाल दिया जाता है सुन को हान के बारे में जब पता चलता है तो बहुत ही सैड हो जाती है उसके बहुत उसके पास आती है तो कहती है कि हान के वज़े से ही तुम्हारे साथ यह सब हुआ है और तुम उसके लिए ही सैड हो क्या तुम उससे कुछ बात करना चाती हो इसके बाद हम देखते हैं यून सुन को लेकर हान से मिलने के लिए आता है सुन उस पर चीड कर बोलती है कि यहाँ से अब तुमें बाहर निकलना है तुम इस तरह से मर नहीं सकते हैं तुमने मेरी लाइव वरबात की है तुम यहाँ से बाहर निकलना होगा जब यून सुन को लेकर जा रहा होता है तो गाड़ी रोग लेता है तो कहता है कि आप तुम यहाँ से चली जाओ वो उसे फ्री करने वाला होता है पर सुन मानती नहीं सुन ने बीच से जो फोटोग्राफ ली थी इसमें हान है और एक लड़की के साथ है यह वही लड़की है जो हान बीच में देख रहा था नेकसिन में हम देखते है कि इनके एरिया में और एक पुलिस वाला ब्राइब लेने के लिए आता है वो डिसाइड करता है कि अब इस पुलिस ओफिसर को मार देगा और जेल में चला जाएगा यह अब इस पुलिस ओफिसर को मार देता है और जेल में आ जाता है जेल में भी यून की उसकी इन्वेंट के साथ नहीं जम दी तो यहाँ भी वो बहुत मार खाता है हान का आज मरने का डे आ जाता है यहां भर्यून बहुत ही तमाशा खड़ा करने लग जाता है जब उसे शान करने लिए गाड वहा जाता है तो गाड को ही जेल में बन करकर वो बाहर निकलाता है वो हान के पास आता है और हान को मारने लग जाता है वो हान को कहता है कि अब तुम सच बोल दो तुम्हारे लाइब बस सकती है इसके बाद हान सब को सही से कनफेस करता है और जेल से बाहर आ जाता है हान फिर से मिरल के बीचे के रूम में जाता है और सुन को देखता है सुन को न्यूज मिलती है कि हान अब बाहर निकल चुका है हन फिर सुन के बार जाता है और इसे देखकर ये खुश होती है इसे हग करती है और रोने लग जाती है नेक्स दिन हन सुन को गाड़ी में बिठाता है जिस जगावर सुन को उसने पहली बार देखा था वही उसे छोड़ देता है इस बार सुन को लेने के लिए कोई भी नहीं आने वाला याने कि सुन को सही में उसने फ्री कर दिया है MILLIONC सुन से प्यार करता था हूं को कहता है कि तुमने यहसा क्यों किया MILLIONC को लगता है कि हानने सब कुछ बरबात कर दिया है राद में ड्रंक हो जाते है और इन दोनों की फाइट हो जाती है इस फाइट में म्योंग हान के पेट में जाकू डाल देता है हान खुन से लटपथ होता है और वो आगे चला जाता है हान फिर अपना इलाज कर vaata है कि हान ने सुन को जिस बीच पर लाया था उसी बीच पर सुन पहुच जाती है जिस स्पॉट पर उसे फोटोग्राफ के पीसेज मिले थे इनी पीसेज को ढूनने लग जाती है सारे पीसेज को ढून लेती है और यह फोटोग्राफ अब वो कम्प्रीट करती है जब वो देखती है तब आन की जो पहली girlfriend थी ये सुन की तरह ही दिखती थी पहली बार आन ने जब सुन को देखा था तो बिलिव ने कर पया था हन ने सुन के साथ जो भी किया था वो गलत किया था पर सुन को realize होता है कि उससे बहुत प्यार करता है जिस dress में हान की girlfriend की photo होती है वही dress यून बाय करकर आती है यह वो पहन कर बीच पर नज़र रखती है थोड़ी दिर में वहाँ हान भी आता है हान की पास आती है और बेट जाती है इसके बाद हम देखते हैं कि हान एक truck बाय करता है यहाँ पर वो बिस्तर दक्या वगरा सब कुछ लगाता है यानि को यहाँ रह सके यहाँ पर रहने खाने के लिए जो भी सब चीज़े होती है यह सब वो रख देता है हान और यून यह दोनों नई life start करने के लिए एक नई city में जाते हुए में दिखते हैं सब को लगता है कि हान अब मर चुका है तो उसे अब ग्यायंग में रहने की कोई भी जरुवत नहीं है हमने movie में देखा है यह उनको free कर दिया गया था पर फिर भी वो वही जगा पर आ गई अगर वो फिर से real world में जाएगी तो वहाँ वो रहने ही पाएगी पर इस चानल को सब्सक्राइब कर दिजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दबाना भी मत भूले है हम वही जब से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये